आज हम जानेंगे एक ऐसे महा मंगलकारी महा चमतकारी मंत्र के बारे में जो चौदा पूर्वों का समस्त सास्त्रों का सार है इस मंत्र महा मंत्र के जपने से आठ महा सिद्या प्राप्त होती है इस मंत्र से इस लोक में तो सुक आनंद वैभव मिलता ही है पर लोक में भी स्वर्ग और मोक्ष निश्चित हो जाता है तो जानते हैं आट महा सिद्धिया देने वाले नवकार मंत्र या नमोकार मंत्र के बारे में की नवकार के किस पद में कौन सी सिद्धी चिपी हुई है तो नमसकार महा मंत्र सर्वोत कुरुष्ट भाव मंगल स्वरूप है नवकार के पदों में आठ महा सिद्या चिपी हुई है जैसे स्री नवकार के प्रथम नमोपद में अनीमा सिद्धी है नमन करना या नम्रता धारन करना ये मनोवृत्ती का धर्म है नमन की मनोवरित्ती सबसे अधिक सुक्ष्म मानी गई है इसलिए नमोपत का ध्यान अनीमा सिद्धी को प्राप्त कराने वाला होता है नमस्कार महामंत्र के अरिहन तानम पद में महीमा सिद्धी समाई हुई है जो पुजा और प्रसंसा करने योग्य होते हैं वे अरहन कहलाते हैं पुजा और प्रसंसा का हेतु होता है अरिहनतों की अरहता और महीमा ऐसी अरहता महीमा से युक्त अरिहनतों का ध्यान करने से महीमा सिद्धी की प्राप्ती होती है नवकार के सिद्धानम पद में गरीमा सिद्धी समाई हुई है सिद्धानम पद गुरु मात्राओं से बना हुआ है और अपने स्वरुप से ही गुरु बाव गरीमा का सूचक है इसलिए उसका ध्यान या जब गरीमा सिद्धी की प्राप्ति कराता है सिद्धि पद यानी मोक्स वहां जाने वाले या गए हुए जीव सिद्ध कहलाते हैं सिद्धि पद सबसे बड़ा है इसलिए सिद्धि पद परस्तित महात्माओं के ध्यान से गरीमा सिद्धी प्राप्त होती है नवकार मंत्र के आयरी यानम इस पद में लगीमा सिध्धी समाई हुई है रखकर ही हो सकती है इसलिए भी आयरियानम पद के ध्यान और जब से लगीमा सिद्धी की प्राप्ति होती है नमोकार मंत्र के उवज्जायानम पद में प्राप्ति सिद्धी समाई होई है जिनके पास आकर या रहकर सिश्य अध्ययन करते हैं वे उपाध्याई कहलाते हैं या पास रहने वाले या आने वाले साधों को जो सिद्धान्त का अध्ययन कराते हैं वे उपाध्याई कहलाते हैं या जिनके पास रहने से सुरुत या ग्यान का लाब होता है उन्हें उपाध तो ज्यान का लाप कराने वाले उवद जायानम पद के जब और ध्यान से प्राप्ती नामक सिद्धी प्राप्त होती है। जो दूसरों का कार्य सिद्ध करते हैं वे सादू कहलाते हैं। पंच नमुकारों इस पद में इसित्व सिद्धी समाई हुई है। पंच सब्द से पंच परमेश्टियों का ग्रहन होता है। परम यानि सर्वस्रेश्ट जो ऐसे परम स्थान पर स्तित्थ हैं। उन्हें परमेश्टि कहते हैं। सर्वोतम स्तान पर रहने वाले होने से पंच परमेश्टि सबकी ईश अर्थात स्वामी है। नमस्कार सब्द प्रमान का वाचक है। इसलिए इस स्वरूप परमेश्टियों को नमस्कार करने से इशित्व सिद्धी की प्राप्ती होती है। उत्तम स्वामियों का ये स्वभाव ही होता है कि वे अपने आसरित और आराधकों को वैभव के मामले में अपने समान बना देते हैं। नवकार मंत्र के मंगलानम इस पद में वशित्व सिद्धी समाई हुई है। इस संसार में धर्म उत्कूष्ट मंगल रूप है। इसलिए मंगलानम इस पद के ध्यान से धर्म ध्यान और आराधना होती है। धर्म की आराधना के प्रबाव से देवता भी जहां वशिबूत होकर उन्हें प्रनाम करते हैं। तो फिर अन्य प्रानी वशी भूत हो तो उसमें आश्चर्य ही क्या है। इसलिए मंगलानम इस पत के जप और ध्यान से वशित्व सिद्धी मिलती है। मंगल वाच्य पदार्तों की संक्या आठ होने से मंगल सब्द आठ संक्या को सुचित करता है। जैसे बानों की संक्या पांच होने से बान सब्द से पांच की संक्या का ज्यान होता है और नेत्रों की संक्या दो होने से नेत्र सब्द से दो की संक्या को ग्रहन किया जाता है। उसी प्रकार आठ संक्या को सूचित करने वाले मंगल सब्द से वशित्व नामक आठवी सिद्धी को सूचित किया जाता है. इसलिए उसका जब और ध्यान वशित्व नामक आठवी सिद्धी को देने वाला होता है. तो ये थी आठ महा सिद्या देने वाले चमतकारी नवकार मंत्र से संबंदित संचिप्त जानकारी मंत्र जब से अगर आपके जीवन में कोई चमतकार घटा हो तो वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं तो कितने लोग उठते ही नमस्कार महामंत्र का जब करते हैं कमेंट में बताएं वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें